नाउ स्टूडेंट्स क्वेश्चन 2016 में आया हुआ है, कह रहा है कि IfthepointC divides internallythelinesegmentjoiningthepoint A and B, है ना। अब देखो एक पॉइंट ए है, ठीक, और एक पॉइंट आपका बी है, ये पॉइंट बी है, ठीक, पॉइंट ए है, पॉइंट बी है। ए के कोऑर्डिनेट्स क्या है, two comma five, two comma five, और बी के कोऑर्डिनेट्स क्या है आपके, एक्स कॉमा वाई है, सही है। और ए और बी को ज्वाइन कर दीजिए, line segment joining A and B को कौन डिवाइड करता है, पॉइंट सी डिवाइड करता है, पढ़ लीजिए। तो पॉइंट सी यहाँ कहीं आता होगा, ठीक, और ये जो पॉइंट सी है इसके कोऑर्डिनेट दिए हुए माइनस वन कॉमा टू, ठीक। यहाँ पे देखिए ये जो पॉइंट सी आपको दिया हुआ है, ठीक, इसके कोऑर्डिनेट्स क्या दिए हुए आपको, minus one comma minus one comma two. और ये जो पॉइंट सी है अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन ये क्या करता है बच्चों, the point C divides internally the line segment joining the point A and B in the ratio three is to four, ठीक है। तो ये जो पॉइंट सी है ये ए बी को इंटरनली थ्री इज टू फोर के रेशियो में डिवाइड करता है, यानी कि ए से सी तक थ्री पार्ट और सी से बी तक फोर पार्ट, तो टोटल हो गए सेवन पार्ट। अगर इसको हम सात बराबर भागों में बांटें तो ए सी तीन पार्ट को दिखाएगा और सी बी किसको दिखाएगा, चार पार्ट को, इसका मतलब होता है। बहरहाल अब आगे बढ़ो, कुछ नहीं करना है बच्चों। इन्होंने हमसे बोला find the value of x square, ये तो आप तब निकालोगे ना जब आप एक्स और वाई निकाल लो। भाई एक्स और वाई निकाल के उसका स्क्वायर करके सम कर दोगे, तो एक्स और वाई तो निकालो, तो उसके लिए क्या करेंगे, ध्यान से चेक करो बच्चों। देखो आप कंफ्यूज मत होना सर, कंफ्यूज मत होना सर। देखो हमने पढ़ा था कि ए के कोऑर्डिनेट्स को कैसे दिखाते हैं, X one comma Y one से दिखा दो, कोई दिक्कत नहीं है। बी के कोऑर्डिनेट को किससे दिखाते हैं, X two comma Y two से, यानी कि एक्स टू की जगह हम क्या रखेंगे, एक्स, और वाई टू की जगह वाई। और जो पॉइंट ऑफ डिवीजन होता है उसको हम कैसे दिखाते थे, स्मॉल एक्स वाई से, लेकिन ये तो क्वेश्चन में यूज कर लिया एक्स वाई, अब क्या करें, कैपिटल एक्स वाई से दिखा दो, ठीक। तो पॉइंट ऑफ डिवीजन को पॉइंट सी के कोऑर्डिनेट्स को कैपिटल एक्स वाई से दिखा दो, ठीक। और अब आप लगा दो सेक्शन फॉर्मूला। क्या होता है बच्चों, पॉइंट ऑफ डिवीजन का जो एक्स कोऑर्डिनेट होता था वो क्या होता था, याद करिए, एम वन एक्स टू, याद है, ये हो गया M one is to M two, M one is to M two, सही है। अब ध्यान से चेक करो क्या हो जाएगा, एम वन एक्स टू और प्लस एम टू एक्स वन और डिवाइडेड बाय क्या होता है formula, M one plus M two. अब आप चेक कर लो बच्चों, करना कुछ है नहीं इसमें, सिंपली इसको आपको सॉल्व करना है, ओके। तो ध्यान से चेक करिएगा, ये देखिए, बताइए कैपिटल एक्स की जगह क्या रखोगे आप, माइनस वन, ठीक, कैपिटल एक्स की जगह इसकी जगह रखा minus one is equals to M one X two, M one कितना है चेक कर लीजिए, एम वन कितना है थ्री है, तो एम वन की जगह आपने रखा three into X two, X two कितना है चेक कर लो, एक्स टू की जगह एक्स चिपकाना है आपको, एक्स की वैल्यू चाहिए आपको, एक्स टू की जगह एक्स और plus M two, M two कितना है, एम टू है आपका फोर, ठीक, तो एम टू फोर है इंटू में एक्स वन, एक्स वन कितना है आपका टू है, ओके। नाउ अब डिवाइडेड बाय क्या होगा, M one plus M two, ठीक। एम वन कितना है थ्री और एम टू कितना है फोर, ठीक। तो नीचे क्या हो जाएगा, एम वन की जगह थ्री और एम टू की जगह फोर, यानी कि थ्री प्लस फोर। अब चेक करो, ये माइनस वन है left hand side is equals to three into x होता है थ्री एक्स और प्लस फोर टू होता है एट और अपॉन में आ जाएगा थ्री प्लस फोर सेवन। अब ध्यान दे स्टूडेंट्स, ये सेवन आके इधर क्या करेगा, मल्टीप्लाई, इतना तो आपको पता होगा, सेवन इस पूरे में डिवाइड कर रहा है थ्री एक्स प्लस एट में, तो इधर आके multiply seven into minus one minus seven is equals to क्या हो गया, थ्री एक्स प्लस एट। और आप क्या करोगे, इस प्लस एट को इधर लेके आओगे नेक्स्ट स्टेप में, ठीक, तो क्या हो जाएगा, left hand side minus seven तो पहले से ही था और प्लस एट उधर जाएगा लेफ्ट हैंड साइड में तो माइनस एट हो जाएगा, इज इक्वल्स टू में क्या बचेगा थ्री एक्स, ठीक। अब ध्यान दें, माइनस माइनस क्या होता है प्लस, और साइन लगेगा माइनस का, यानी कि माइनस सेवन और माइनस एट माइनस फिफ्टीन हो जाएगा, ठीक, is equals to three x. अब बच्चों थ्री एक्स में मल्टीप्लाई इधर आके डिवाइड करेगा, यानी कि minus fifteen by three is equals to x, so three one जा और थ्री फाइव जा, यानी कि माइनस फाइव, सो एक्स का वैल्यू कितना आ गया माइनस फाइव, ये लीजिए। यानी कि स्टूडेंट्स जो आपका पॉइंट बी का एक्स कोऑर्डिनेट है बच्चों वो कितना आ चुका माइनस फाइव, यानी कि एक्स का वैल्यू आ गया माइनस फाइव और कॉमा अब वाई का वैल्यू निकालेंगे, ठीक। सो, जिस तरीके से हमने एक्स की वैल्यू निकाली है उसी तरीके से अब हम वाई की वैल्यू भी निकालेंगे, ठीक। सो, आपका जो पॉइंट ऑफ डिवीजन है सी, उसका वाई कोऑर्डिनेट को हमने कैपिटल वाई से दिखाया है, तो वो capital Y is equals to क्या हो जाएगा एम वन वाई टू और plus M two Y one by M one plus M two, सही है। कैपिटल वाई की जगह क्या लिखोगे आप <clears throat> टू, ठीक, तो वाई की जगह आपने टू लिखा is equals to M one, M one कितना है चेक कर लो थ्री, ठीक है, three into Y two, Y two कितना जाके चेक करिए, वाई टू आपका वाई है, तो वाई टू की जगह वाई लिखा और plus M two Y one, M two कितना है फोर है, सही है, four into Y one, Y one कितना है बच्चों पाँच है, ठीक, divided by M one plus M two, M one three, M two four, three plus four, तो थ्री प्लस फोर नीचे सेवन आ जाएगा, सेवन टू होता है fourteen, left hand side fourteen हो गया, is equal to three into Y three Y और प्लस फोर फाइव होता है ट्वेंटी, प्लस ट्वेंटी उधर जाएगा बच्चों, इतने तो आप समझदार हो, fourteen minus twenty minus six आ जाएगा, is equals to three Y, three जाके उधर डिवाइड लगा देगा नीचे सिक्स में, तो वाई बराबर कितना आ जाएगा minus six by three, three one ज़ा थ्री, टू ज़ा two point one two, Y is equals to minus two. तो अब आप ध्यान दीजिए यहाँ पर y की वैल्यू कितनी आ गई माइनस टू। अब उसने हमसे क्या बोला था कि एक्स स्क्वायर और प्लस वाई स्क्वायर निकालो, तो x कितना है आपका, x आया माइनस फाइव, यानी कि माइनस फाइव का स्क्वायर और प्लस y का स्क्वायर, y कितना है माइनस टू है, सो माइनस टू का स्क्वायर, बताओ माइनस फाइव का square minus five into minus five क्या होता है प्लस ट्वेंटी फाइव, तो ये आएगा प्लस ट्वेंटी फाइव और प्लस माइनस टू का स्क्वायर कितना होता है प्लस फोर होता है, ट्वेंटी फाइव प्लस फोर कितना हो गया twenty nine. So final answer is x square plus y square का जो वैल्यू है वो कितना आ गया आपका ट्वेंटी नाइन आ गया। ओके कर लीजिए।